संस्था और हमारे विश्वास पर अत्याचार काफी बढ़ चुका है। हमारे आराधना और प्रार्थना सभाओं को रोकने की कोशिश।
Hello and shalom everyone, welcome back once again to my channel. आपको इनवाइट करना चाहते हैं मुंबई में। अगर आप मुंबई में या मुंबई के आसपास में रहते हो तो जैसे दिल्ली में कुछ दिन पहले Peace Protest हुआ था, उसी तरीके से मुंबई में आज ट्वेल्थ ऑफ April को Peace Protest होने वाला है। और अगर आप आसपास रहते हो या मुंबई में रहते हो तो आप ज़रूर भाग लीजिएगा, क्योंकि इस Peace Protest का जो हमारा मोटो है वो यही है कि गवर्नमेंट तक हमारी आवाज़ पहुंच सके, कि जो सताव, जो पर्सिक्यूशन हम सब पर हो रहा है उसको रोका जाए और हम लोगों को फ्रीडम के साथ में आराधना करने के लिए, वर्शिप करने के लिए और प्रेयर करने के लिए जो भी रुकावटें हैं, जो भी बॉन्डेजेस हैं, वो सब चीज़ें दूर होने के लिए ये Peace Protest होने वाला है। तो अगर आप आना चाहते हैं तो आप ज़रूर आइए। सबको जय मसीह की।
मसीह में आप सभी को मेरा सलाम। मैं mark tribhuvan. जैसा कि हम सभी जानते हैं कि बहुत सारे सांप्रदायिक संगठनों के जरिए हमारे मसीह समाज, मसीही संस्था और हमारे विश्वास पर अत्याचार काफी बढ़ चुका है। हमारे आराधना और प्रार्थना सभाओं को रोकने की कोशिश कर रहे हैं, हम पर जोर जबरदस्ती कर रहे हैं और धर्मांतरण का आरोप भी लगा रहे हैं। हम 12 April 2023 को मुंबई में एक शांतिपूर्ण निषेध आयोजित करने जा रहे हैं। ये किसी सरकार के विरोध में निषेध नहीं होगा, बल्कि मुंबई और महाराष्ट्र में होने वाले इस सताव को सरकार की नजरों में लाने के लिए और उनके सामने प्रस्तुत करने के लिए होगा। इस निषेध में मुंबई, नवी मुंबई, थाने और पालघर के इलाकों से तकरीबन 20,000 से भी ज्यादा मसीह लोग भाग लेने वाले हैं। यह निषेध दोपहर 1 बजे से शाम 5 बजे तक मुंबई के आजाद मैदान में होगा। mumbai church के इतिहास में यह पहली बार है कि सभी कलीसिया और संस्थानों के मसीहजन सरकार के सामने एक समाज के रूप में अपना मुद्दा पेश करने के लिए हाथ मिला रहे। मैं आप सभी से विनती करता हूं कि आप जरूर आए और अपने चर्च और दोस्तों के साथ इस ऐतिहासिक निषेध का हिस्सा जरूर बने। तो 12 April दोपहर 1 बजे आजाद मैदान मुंबई मिलते हैं।
Is alive. Jesus is alive. Shout hallelujah, shout amen. Jesus is alive. Jesus is alive. Jesus is alive.